नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं 1000 क्वेश्चन सीरीज़ के 12वें वीडियोज़ को, जिसके अंदर हमने लिया है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि ncl के लिए व अन्य एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो इस वीडियो को पूरा और ध्यान से देखिएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप नए हैं तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों चलिए आज शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक दूध उत्पादक राज्य है? तो यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों? तो यहाँ पर जो आंसर है वो है उत्तर प्रदेश। ठीक है, उत्तर प्रदेश यहाँ पे राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो प्रश्न है, भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो दोस्तों यहाँ पर स्वतंत्र भारत की बात की गई है, यानी स्वतंत्र भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री कौन थे? तो यहाँ पर जो राइट आंसर बन रहा है दोस्तों, कौन थे यहाँ पर स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री? तो वो थे मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। ठीक है, चलिए हम अच्छा और इसके साथ और भी देख लेते हैं। ये डॉक्टर जॉन मथाई जो हैं ये स्वतंत्र भारत के पहले रेल एवं परिवहन मंत्री थे। ठीक है, और जगजीवन राम ये श्रम मंत्री थे, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ये कानून मंत्री थे। ठीक है, चलिए हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का प्रथम नागरिक के रूप में जाना जाता है? तो यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों, मुझे कमेंट करके बताइएगा यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति को हम भारत का प्रथम नागरिक के रूप में जानते हैं। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या है, तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों कितनी है? मध्य प्रदेश में 29 लोकसभा की सीटें हैं। ठीक है, और इसके साथ साथ आपका पश्चिम बंगाल का कितना है? पश्चिम बंगाल में यहाँ पर कितने हैं? तो यहाँ पर 42 है पश्चिम बंगाल में। ठीक है, पश्चिम बंगाल में 42 हैं। और यहाँ पर जो ये 40 दिया हुआ है, 40 कहाँ की लोकसभा सीटें हैं? तो यहाँ ये बिहार की हैं। ठीक है, कहाँ की? बिहार की। और इसके साथ ही ये जो लोकसभा सीट 80 हुआ है ये है यूपी का। ठीक है, यूपी के, यूपी में लोकसभा सीटों की संख्या कितनी है? 80 है। ठीक है, चलिए हम अब चलते हैं अगले प्रश्न पे। भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो यहाँ पर जो सही आंसर दोस्तों कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पे? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर 1 यानी कि 25 जनवरी 1950 यहाँ पर राइट आंसर बन रहा है। ठीक है, यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है आपका 25 जनवरी को ही। ठीक है, 25 जनवरी को ही राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। ठीक है ना, चलिए अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ।
इनमें से कौन सा यंत्र यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो यहाँ पर कौन सा आंसर सही है? तो यहाँ पर जो आंसर है वो है डायनमो। ठीक है, जो डायनमो होता है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। यहाँ पर जो सोलर प्लेट दिया हुआ है दोस्तों, ये जो सोलर प्लेट है ये क्या करता है, ये सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, इसके साथ ही विद्युत मोटर जो है ये विद्युत ऊर्जा से क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। दूसरा, विद्युत सेल जो है, विद्युत सेल ये ये क्या करते हैं, ये अपने अंदर आवेश को क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। ठीक है, और ज़रूरत पड़ने पर हम उसका फिर दोबारा से वहाँ से आवेश को रिलीज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। राष्ट्रध्वज की लंबाई व चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तो यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों, मुझे कमेंट करके बताइएगा। कमेंट करते रहने से दोस्तों क्या होता है कि आपके दिमाग पर वो चीज़ें ज़्यादा दिन तक टिकी रहती हैं। सो कमेंट करने की आदत आप डाल लीजिए, कमेंट करेंगे तो आपके दिमाग में वो चीज़ें ज़्यादा दिन तक बनी रहेंगी। ठीक है, या फिर कॉपी में राइट डाउन करते रहिए। यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है तीन अनुपात दो। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो यहाँ पर जो राइट आंसर है दोस्तों क्या है, सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, इसका जो रासायनिक सूत्र होता है मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ, क्या होता है, एन ए एच और क्या होता है, सी ओ थ्री। ठीक है, ये जो है खाने का सोडा है, जिसको मीठा सोडा भी कहते हैं, खाने वाला सोडा भी कहते हैं। ठीक है, तो इसका प्रयोग हम खाने की चीज़ों को बनाने में यूज करते हैं। ठीक है, चलिए अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों कहाँ है, जेनेवा में। ठीक है, जेनेवा है कहाँ पे, ये है स्विट्जरलैंड में। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। मेजर ध्यानचंद को किस उपनाम से जाना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों क्या होगा यहाँ पर, यहाँ पर हॉकी के जादूगर के रूप में जाना जाता है। ठीक है, चलिए अब चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि किसने दी थी? तो किसने दी थी दोस्तों? तो दोस्तों सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि एडोल्फ हिटलर ने दी थी। ठीक है, एडोल्फ हिटलर ने। ये कहाँ का तानाशाह था? तो ये था जर्मनी का तानाशाह और बहुत ही क्रूर तानाशाह था। ठीक है, इसने सबसे पहले सुभाष चंद्र बोस को नेताजी की उपाधि दी थी। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रसिद्ध नारा करो या मरो किसने दिया था? तो प्रसिद्ध नारा करो या मरो किसने दिया था दोस्तों? यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है महात्मा गांधी ने दिया था। ठीक है, ये जो नारा दिया गया था ये दिया गया था 1942 ईस्वी में बॉम्बे अधिवेशन में। ठीक है, और इस नारे का एक मात्र मकसद था ब्रिटिश साम्राज्य का पतन। ठीक है ना दोस्तों, चलिए हम चलते हैं अगले प्रश्न पे।
निम्न में से सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है। तो सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है दोस्तों सौरमंडल का? हमारे हमारे सौरमंडल का सबसे बड़ा, बड़ा ग्रह है बृहस्पति ग्रह, ठीक है, जिसको जुपिटर भी कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? जुपिटर, कभी-कभी इस नाम से भी आ जाता है, ठीक है ना। तो दोस्तों ये थे आज के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो आपके लिए, आपके ncl एग्जाम के लिए और, और भी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और उम्मीद करता हूँ कि आपने इस वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा। और आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो उस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, वंदे मातरम।